गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हेमंत कुमार और एक बार फिर से वेलकम करता हूँ आप सब लोगों का मेरे चैनल पे। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, मैं उनको बता दूँ कि मैं एक Cost Accountant हूँ और पास्ट सिक्स ईयर से मैं वर्किंग हूँ एज अ Cost Accountant और मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में मैं काम कर रहा हूँ। तो यार आजकल सबके माइंड में वही exam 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 exam, बस, यानी September का एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, ये चल रहा है। तो मैंने लास्ट वीडियो में ये कहा था कि यार माइट भी ये कैंसिल हो जाए, बहुत सारी फैक्ट की बातें करी थी, तो ये बात दोबारा नहीं करूँगा, आप देख सकते हैं मेरा लास्ट वीडियो। तो उसमें मैंने बोला है कि क्या हैं ऐसे फैक्ट जिसकी वजह से एग्ज़ाम कैंसिल हो सकता है। आज मैं बात करूँगा कि अगर एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होता, September में होता है, पर ये मिथ है, है ना, मतलब चांसेस बहुत ज़्यादा हैं कि कैंसिल हो जाए। और अगर नहीं होता तो चलो मानते हैं कि September में एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होता और कंडक्ट हो रहा है, तो यार अगर कंडक्ट होगा तो आप अपनी सेफ्टी और सिक्योरिटी के ज़िम्मेदार आप खुद होंगे, ठीक है। इंस्टीट्यूट और गवर्नमेंट उतना ही कर सकती है जितना करती है, जिस जो कि अभी कर रही है। लेकिन आप देख रहे हैं लोगों की वजह से कितना बुरा हाल हो रखा है, केयरनेस की वजह से, ये केयरलेस होने की वजह से ये हाल हो रखा है, तो वो तो जिम्मेदार खुद होंगे। तो यार बात करें अगर September में एग्ज़ाम होता है तो ये जुलाई चल रहा है, ठीक है, बीस दिन इसके और एक महीना अगस्त के ले लो, ठीक है, तो यही टाइम है आपके पास प्रिपरेशन करने का। तो यार जो लोग पहले से प्रिपरेशन करते आ रहे हैं तो वेरी गुड लक उनके लिए, तो बहुत अच्छी बात है। और जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं अभी, मतलब स्टार्ट की है उन्होंने लास्ट अटेम्प्ट के बाद या फिर न्यूली ज्वाइन किया है, इधर वो फाउंडेशन में हो, चाहे इंटर में हो, चाहे वो फाइनल में हो, जो लोग एक ग्रुप की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अपना जुलाई तक, अपना जुलाई या अगस्त तक अपना करते रहे आराम से, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। बट हाँ, ये काम करें कि अगस्त के लास्ट दस पंद्रह दिन रिवीजन के लिए ज़रूर अपने पास सेफ और सिक्योर रखें कि मैं, मेरे को अगस्त के लास्ट के पंद्रह दिन रिवीजन करना है, ठीक है। तो यार इसके बारे में तो ज़्यादा नहीं कह पाऊँगा, लेकिन हाँ अगर ये एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होता September में और दिसंबर में कंडक्ट होता है तो क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्योंकि आप लोगों के पास टाइम बहुत है। जिन्होंने इंटर में इंटर का एग्ज़ाम देने की कोशिश की है एक ग्रुप की, अभी September में सोचा है कि मैं एक ग्रुप दूँगा, उनको फटाफट अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करके दिसंबर में दो ग्रुप की कर लेनी चाहिए। सेम फाइनल की भी मैं बात कहूँगा कि जिन्होंने सोचा था कि मैं एक ही ग्रुप दूँगा तो उनको फटाफट अपनी स्ट्रैटेजी चेंज करके क्या कर लेनी चाहिए, दिसंबर कर लेनी चाहिए। क्यों कि देखो September में एग्ज़ाम तो हो ही नहीं रहे, आपका कोई भी फोकस नहीं है कि एक ग्रुप निकालूँगा, पहले एक ग्रुप निकालूँगा। लेकिन जब दिसंबर में होगा तो बाय गॉड आपके पास बहुत टाइम है, बहुत डेज है, बहुत आवर्स है।
आप अपनी स्ट्रैटेजी को फटाफट चेंज कर लीजिए। यानी जो आप पहले एक ग्रुप के लिए जो स्ट्रैटेजी बना रहे थे वो आप दो ग्रुप के लिए बना लेने चाहिए। लेकिन अगर कैंसिल होते हैं तो September में एग्ज़ाम, क्या होता है कि September में एग्ज़ाम कैंसिल होंगे, फिर रिज़ल्ट लेट आएगा, फिर उस हिसाब से नेक्स्ट अटेम्प्ट भी कब कंडक्ट हो कब नहीं हो, ऐसा होगा। लेकिन जब पता चल गया कि एग्ज़ाम दिसंबर में ही होने हैं, अगर पता चल जाएगा तो यार आप लोगों को दो ग्रुप का सोचना चाहिए। अच्छा, ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो सोच रहे होंगे कि मैं ये वाला अटैम्प्ट दूंगा ही नहीं ड्यू टू कोविड। बहुत से लोग ऐसे होंगे कि मैं ये, मैंने ये वाला अटैम्प्ट देना ही नहीं, छोड़ो। लेकिन अगर, अगर आपको ये वाला अटैम्प्ट नहीं देना तो what about December attempt? क्योंकि मुझे लगता है कि देखो अगस्त में वैक्सीन आने की बात चल रही है, अगस्त में ना आई तो September में ऑन एनी केस इनको लाना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ इंडिया की हालत बहुत बुरी हो जाएगी। मतलब हम लोग कहीं के नहीं रहेंगे। हर मामले में देख लो कितने हॉस्पिटल कितने बेड चाहिए, जिस हिसाब से ये केसेस बढ़ते जा रहे हैं, है ना। तो यार जो सोच के बैठ गए कि मैं ये वाला अटैम्प्ट नहीं दूंगा, और देखो बहुत सारे लोगों की मैं बात करूँ तो जो देना चाह रहे हैं ना, अगर वैक्सीन नहीं आती तो भाई आप भी कोशिश करो कि ये वाला अटैम्प्ट अवॉइड ही कर दो। अगर आपके घर के पास है तो इट्स वेल एंड गुड, लेकिन अब मैं यही कोशिश करूँगा कि आप लोगों को ये सजेस्ट करूँगा कि आप ट्रैवल ना करें, भीड़ भाड़ में ना जाएं, है ना। और आप दिसंबर का ही अटैम्प्ट देने की आप भी सोचें, क्योंकि यार तब तक अगर वैक्सीन आ जाती है तो आप सेफली अपना दिसंबर का अटैम्प्ट दे पाएंगे। और ऐसे डर डर के देंगे तो आपसे ना तो एग्ज़ाम दिया जाएगा, ना आप अच्छे से एग्ज़ाम को अटैम्प्ट कर पाएंगे, ना लिख पाएंगे। अगर गलती से भी कहीं एक दो केस निकल गया तो अगले दिन वहाँ पे कोई एग्ज़ाम कंडक्ट नहीं होगा। आप ये सोचो। तो सारी फैक्ट और सारे प्रॉन्स एंड कॉन्स देखते हुए अपनी स्ट्रैटेजी और प्रिपरेशन को थोड़ा सा चेंज करने का टाइम आ गया है। मैं ये बात इसलिए नहीं कह रहा भाई, आपकी चॉइस है, आपकी लाइफ है, आप उसको जैसे चाहे वैसे आप अपना चलाइए, लेकिन मेरा जस्ट एज अ ओपिनियन है जो अभी के प्रेजेंट सिचुएशन को देखते हुए आपको ये स्ट्रेटजी को थोड़ा सा ध्यान लगा के सोचना चाहिए कि क्या अपनी स्ट्रेटजी को बनाएं ताकि खुद भी सेफ रहें और औरों को भी सेफ रखें। तो यार वही है कि अगर एग्ज़ाम दिसंबर में कंडक्ट कंडक्ट होते हैं, अगर आप एक ग्रुप देने की सोची थी September में, तो अगर ये एग्ज़ाम नहीं होता तो आप दो ग्रुप की प्रिपरेशन करें। डेफिनेटली ये वर्क्स, मतलब वर्थ ही है, ये वर्थ ही है, क्योंकि दो ग्रुप एक साथ दे के निकालना तो जो एवरेज होती है ना वो बनने में बहुत चांसेस हाई हो जाते हैं, क्योंकि दोनों ग्रुप में, हर एक ग्रुप में एक ऐसी सब्जेक्ट होती है जो स्कोरिंग होती है। जैसे एक में अकाउंट्स स्कोरिंग है, कॉस्टिंग स्कोरिंग है, तो इन सब के चलते आप एवरेज बना लेते हैं। मेरी पर्सनली मानो तो मैंने तो पहले सिंगल ग्रुप दिया था तो एवरेज नहीं बनी, फिर मैंने सिंगल दिया, एवरेज नहीं बनी, फिर दोनों दिया, इंटर की बात कर रहा हूँ, फिर दोनों दिया तो उसमें से एक ग्रुप पास हो गया मेरा, फिर मैंने बाद में एक और ग्रुप दिया, फिर वो मेरा निकल गया। तो मेरी जो स्ट्रेटजी थी मैंने ऐसे फॉलो किया और मेरा एग्ज़ाम क्लियर हो गया। तो I would say कि थोड़ा सा इस बात को भी सोचो कि एक ग्रुप दिया जाए या दो ग्रुप दिया जाए। तो यार आज ज़्यादा नहीं है मेरे पास, I have to go office and I am getting late. तो मैं सोचा ये छोटी सी बात थी मैं शेयर कर दूँ। यार कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करना और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much दोस्तों।